हेलो फ्रेंड, नमस्कार। कैसे हैं आप सब? आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं सूजी के गोलगप्पे की रेसिपी। गोलगप्पे की रेसिपी मैंने पहले भी शेयर की, आटे वाले बहुत ज़्यादा लोगों ने पसंद किए हैं। आप देख सकते हैं मैं एक golgappa डाल रही हूँ, मैंने उसको टच भी नहीं किया है, वो अपने आप कितना फूल कर रेडी हो रहा है। मैं एक आपको बिल्कुल ट्रिक के साथ बताऊँगी, ये बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल रेसिपी है। अगर आप इस तरीके से बनाओगे तो आपके गोलगप्पे बहुत ज़्यादा क्रिस्पी और tasty बनेंगे और ऐसा नहीं होगा कि आपके गोलगप्पे फूलेंगे नहीं या फिर पूड़ियाँ बन जाएंगी। तो ये आप सारी वीडियो को फॉलो कीजिएगा एक एक स्टेप को, और आपके ऐसे ही गोलगप्पे बनकर रेडी होंगे। तो यहाँ पे पहले सबसे पहले पानी बना लेते हैं गोलगप्पे का। यहाँ पे मैंने ग्राइंडर लिया, उसमें एक हरी मिर्च डाल दिया है, थोड़ा सा अदरक कट करके साफ़ करके मैंने डाल दिया है। यहाँ पे थोड़े से पुदीने के पत्ते हैं, उन्हें धो लिया है, उसे डाल देंगे। पुदीने के पत्तों को आपने अच्छी तरह साफ़ करके धो के डालना है। और यहाँ पे मैं थोड़ा सा धनिया डाल रही हूँ, इसे भी मैंने अच्छी तरह धो लिया है और साफ़ कर लिया है। अगर आपके पास कोई चीज़ धनिया जैसे नहीं है तो ओनली पुदीना डाल लें और इसके अंदर थोड़ा सा पानी डालकर अब हम इसे ब्लेंड कर लेंगे अच्छी तरह। ब्लेंड करके इसकी चटनी बना लेंगे, यानी कि बिल्कुल प्यूरी सी बन जाएगी। और इसके अंदर हमने चीनी डालनी है। यहाँ पे मैं चीनी डाल दूँगी। चीनी आप अपने हिसाब से डालें, मैंने यहाँ पे चार चम्मच के करीब डाले हैं। मैं थोड़ा चटपटा पानी बना रही हूँ, खट्टा और मीठा। अगर आप खट्टा पानी बनाना चाहते हैं तो चीनी ना डालें, अगर कम डालना चाहते हैं तो थोड़ी कम डाल दें। ये मीडियम वाला पानी बनेगा। यहाँ पे चीनी भी घुल गई है और हमारी पेस्ट भी अच्छी तरह बनकर रेडी हो गई है। अब हम इसे एक बाउल में निकाल लेंगे। इसे छानने की बिल्कुल कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसको हमने बहुत ज़्यादा अच्छी तरह पीस लिया है। इसे हम डायरेक्टली एक बाउल में डाल लेते हैं और इसके अंदर हम इस इस ब्लेंडर को धो के थोड़ा सा डाल लेंगे ताकि उसका जो सारा फ्लेवर है वो भी आ जाए। अब मैंने एक कटोरी यहाँ पे इमली का पल्प निकाल लिया था। एक कटोरी पूरी नहीं है, थोड़ी सी कम है, मतलब इमली को मैंने भिगो दिया था, उसके अंदर से पल्प निकाल लिया। आधा चम्मच हम भुना हुआ जीरा डाल देंगे इसके अंदर। अब मैं काली मिर्च डाल रही हूँ इसके अंदर। इसके अंदर आप आधे चम्मच तक काली मिर्च डाल सकते हैं। इसको आप अच्छी तरह, काली मिर्च अगर आप डालोगे तो इसका टेस्ट बहुत अच्छा हो जाएगा। अब इसके अंदर दो पिंच के करीब हींग डाल दीजिए। हींग से आपका जो डाइजेशन सिस्टम है बहुत अच्छा हो जाता है। यहाँ पे नमक डालते हैं टेस्ट के अकॉर्डिंग, आधा चम्मच मैंने नमक का डाल दिया है। अब इसके अंदर थोड़ी बूंदी डाल देते हैं। अगर आप पसंद करते हो बूंदी को डालना तो डालिए, अगर नहीं पसंद करते हो तो मत डालिए। अब इसे हम अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं। अब इसके अंदर पानी जाएगा, तकरीबन एक लीटर पानी आप इसके अंदर डाल सकते हैं। मैंने एक लीटर पानी पूरा इसके अंदर डाला है और इसका जो टेस्ट है बहुत अच्छा हो जाता है। आप इसे एक बार चेक कर लीजिए, इसका जो चटपटापन है जैसा भी आपको करारा जैसा भी चाहिए आप उसे सेट कर सकते हैं। इसके अंदर मैंने सभी मसाले वैसे डाल दिए हैं। यहाँ पे थोड़ा सा अगर अमचूर पाउडर या फिर चाट मसाला डाल दिया जाए तो और भी इसका टेस्ट अच्छा हो जाता है। मैं इसको टेस्ट करके देख लेती हूँ पहले, अगर इसमें कुछ कमी होगी तो हम डाल देंगे। मुझे थोड़ा खट्टा कम लगा है इसलिए मैंने इसके अंदर इमली का पानी डाल दिया है थोड़ा सा। अब इसे मिक्स कर लेते हैं और यहाँ पे हम थोड़ी सी रेड रेड चिली डालेंगे। लाल मिर्ची से इसका टेस्ट और भी अच्छा हो जाएगा। मैंने थोड़ी सी लाल मिर्ची डाली है और इसे अच्छी तरह अब हम मिक्स कर देते हैं।
अब इसके अंदर मैं आधा चम्मच चाट मसाला डाल रही हूँ, आप भी डाल दीजिएगा और इसका टेस्ट और भी अच्छा हो जाएगा। लीजिए, पानी हमारा बनकर अब तैयार हो गया है। अब हम आते हैं गोलगप्पे की तरफ और गोल गोलगप्पे को बनाना शुरू करते हैं। अब आप देख सकते हैं गोलगप्पे का पानी हमारा बिल्कुल अच्छी तरह रेडी है। अब आप इस पानी को फ्रिज में रख दीजिए ठंडा होने के लिए। थोड़ा सा ठंडा पानी जब हम खाते हैं गोलगप्पे के साथ तो बहुत tasty लगता है। तब तक हमारा आटा भी रेडी हो जाएगा और गोलगप्पे भी। यहाँ पे एक बड़ी बड़ा बर्तन लीजिए, वहाँ पे उसके अंदर एक कप या फिर एक कटोरी सूजी की डालिए। यहाँ पे मैंने जो नॉर्मल सूजी होती है घर में वो डाली है और यहाँ पे दो चम्मच मैंने गेहूँ का आटा डाला है। जो हमारे घर में रोटी बनाने वाला आटा होता है, दो चम्मच डाले हैं। और जो सूजी है मेरे पास वो नॉर्मल वाली है, मोटी सूजी नहीं है, जो बारीक वाली सूजी होती है वो वाली हमने ली है। अब इसके अंदर हल्का सा होल सा बना लेते हैं और यहाँ पे हमने इसके अंदर ऑयल डालना है। जो ऑयल डालना है वो बिल्कुल उबलता हुआ होना चाहिए, मतलब खौलता हुआ ऑयल डालना है इसके अंदर, पका हुआ। ठंडा ऑयल बिल्कुल ना डालें। चार चम्मच मैंने इसके अंदर ऑयल के डाले हैं। एक कप सूजी में चार चम्मच ऑयल के डालकर इसे अच्छी तरह मिक्स कर सकते हैं। चार से आप पाँच कर सकते हैं, कोई टेंशन नहीं है। आप इसे अच्छी तरह सूजी को ऑयल के साथ मिक्स कीजिए ताकि सूजी के एक एक दाने के ऊपर ऑयल अच्छी तरह लग जाए। अब मैंने पानी लिया है, पानी भी मैंने बहुत ज़्यादा उबलता हुआ लिया है, बिल्कुल गर्म पानी लेना है आपने, बॉइलिंग टेम्परेचर वाला। और इसे अच्छी तरह गूंद लीजिए। अगर आप ठंडा पानी यूज़ करोगे तो आपके जो ये आटा है वो सॉफ्ट नहीं होगा, वो उसमें दाने से रह जाएंगे तो फिर आटा अच्छा नहीं लगेगा और गोलगप्पे भी अच्छे नहीं बनेंगे। आपने जो आटा बनाना है गर्म पानी से बनाना है और एक चीज़ का ध्यान रखना है, इसको बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं करना है। ये थोड़ा सा ढीला आटा लगा कर रखेंगे क्योंकि सूजी पानी को पी लेती है। अगर हम अभी टाइट लगा देंगे और बाद में इसको गूँथेंगे तो जो गोलगप्पे हैं हमारे वो रूखे से बन जाते हैं, अच्छे नहीं बनते हैं, crispy नहीं बनते हैं। अब हम इसे देखिए, मैं गूँथ रही हूँ, कितना ढीला आटा है ये। इतना ढीला आपने इसको गूँथ लेना है, इकट्ठा कर लेना है। इकट्ठा करने के बाद आप इसे रख दीजिए, दस से पंद्रह मिनट तक इसको रेस्ट करने के लिए रखिए। उसके बाद फिर दोबारा से नीड करेंगे। इसको गोल कर लेते हैं और इसे इकट्ठा करके रख के इसके ऊपर गीला कपड़ा दे देंगे। गीला कपड़ा ज़रूर दीजिएगा क्योंकि इसके ऊपर कोई पपड़ी ना आए, इसलिए हम इसके ऊपर गीला कपड़ा दे देते हैं। अब देखिए पंद्रह मिनट हो गए हैं। अब हम कपड़े को उतार कर देखते हैं, आटा हमारा काफ़ी हार्ड हो गया है। हमने बहुत ज़्यादा ढीला गूँथा था लेकिन ये अभी टाइट हो गया है क्योंकि सूजी फूल चुकी है। अब हमने इसी स्टेज में अपने हाथों में हल्का हल्का सा पानी लगाकर इसे पाँच से सात मिनट तक लगातार गूँथना है। ये नहीं है कि आप एक या दो मिनट गूँथ कर आप सोचो कि ये सॉफ्ट हो गया है, ऐसा नहीं है। आपने टाइम देखकर गूँथना है, सात मिनट तक कम से कम गूँथें ताकि जो ये सूजी है ये बिल्कुल अच्छी तरह ख़त्म हो जाए, आपको पता चल जाएगा। जब सूजी हमारी अच्छी तरह बिल्कुल डिज़ोल्व हो जाएगी, पता भी नहीं चलेगा कि सूजी है कि आटा है, तब तब तक हमने इसको गूँथना है। देखिए आप इस तरह हथेली से इस तरह गूँथ सकते हैं। मैं अभी सात मिनट के बाद आपको दिखाती हूँ।
ये देखिए, मैंने इसको तकरीबन सात से आठ मिनट ही गूँथ लिया है। बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हमारा आटा बनकर रेडी हुआ है। ये देखिए, इसमें खिंचाव भी बहुत अच्छा आ गया है। अब हम इसकी इस तरह छोटे छोटे पेड़े तोड़ लेंगे। आप चाहे तीन, चार, पाँच जितने भी आपके आटे के हिसाब से निकलते हैं, आप इस तरह पेड़े तोड़ लीजिए और इसे एक पेड़े को इस तरह लंबा सा कीजिए और छोटी छोटी गोलियाँ निकाल लीजिए। जैसे आप अपने गोलगप्पे का साइज़ चाहते हो, वैसे बहुत छोटी सी साइज़ की गोलियाँ निकालनी पड़ती हैं। अगर आप एक रोटी बनाकर उसमें से कट करके गोलगप्पे निकालना चाहते हो तो वैसे भी निकाल सकते हो। सूजी के गोलगप्पे थोड़े लंबे साइज़ के होते हैं, इसलिए मैं गोलियाँ बना रही हूँ तो इसमें इसको बेलने में बहुत ईजी रहता है। इस तरह हम इसके छोटे छोटे से पेड़े बना लेते हैं और साइज़ सेम सेम सा रखिएगा, आपको पता चल जाएगा अपने हाथों में कि ये गोली कितने साइज़ की है, उसी साइज़ की आप सारे पेड़े बना लीजिएगा। अब हमने चकला लिया है, अगर चकला नहीं है तो आप जो किचन का सरफेस होता है उस पर रख के बेल सकते हो। अब आप देखिए इस तरह थोड़ा सा लंबे आकार में हम लोग जो बेलते हैं सूजी के गोलगप्पे, वो इस तरह के होते हैं। हम इसे बेल बेल कर साइड में रख लेंगे, एक लॉट को पहले बेल लेंगे, फ्राई कर लेंगे और इसी तरह हमने सारे गोलगप्पे इस तरह रेडी कर लेने हैं। और बहुत सारे गोलगप्पे पहले बना के नहीं रखते हैं क्योंकि ये सूख जाती है, ऊपर से पपड़ी सी आ जाती है। जब वो पपड़ी आ जाती है फिर golgappa हमारा फूलता नहीं है। इस तरह पहले एक लॉट को हम रेडी कर लेंगे। आठ से दस गोलगप्पे एक लॉट में फ्राई हो जाते हैं और जब वो फ्राई हो रहे होंगे तब उतने में हम दूसरा लॉट भी रेडी कर लेंगे। इसी तरह देखिए कितना ईजी है इसको बेलना। अब ऑयल देखिए, ऑयल हमारा गर्म हो गया है। ऑयल को मैंने गर्म होने के लिए रखा है। अब एक एक गोलगप्पे को डालते हैं और देखिएगा ये अपने आप ही फूलते जाएंगे, आपको कोई भी एफर्ट्स करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जैसे ही आप इसमें डालोगे वो एकदम से फूल कर ऊपर आ जाएगा। आप देख ही रहे हैं, इसी तरह ये गोलगप्पे बन जाते हैं। और एक चीज़ का ध्यान रखना है, जिस साइड से आपने इसको बेला है उसी तरह उठाकर सीधा डालना है आपने इसके अंदर। अगर आप इसे पलटी करके डालोगे तो फिर वो फूलता नहीं है golgappa और वो जो बाद में क्रिस्प नहीं होता है। आपने जैसे उठाना है वैसे ही डाल देना है उसके अंदर। जिस जिस भी हिसाब से आप उठा रहे हो, अगर उल्टा उठा रहे हो, सीधा उठा रहे हो, जैसे भी उठा रहे हो, जैसे हमने बेला है उसी सरफेस से आपने इसको डालना है। अब आप देखते हैं, देख सकते हैं कितने अच्छे ये बिल्कुल फूले फूले जैसे एयर भर गई है इसके अंदर, ऐसे बैलून जैसे गोलगप्पे बनकर हमारे रेडी हुए हैं। अब इसको हमने दोनों साइड से, ऐसा नहीं होगा कि एक साइड से क्रिस्प करेंगे, हमने दोनों साइड से क्रिस्प करना है। यहाँ पे पूरी बन जाती है लोगों की, वो क्यों बनती है, आप इसे दोनों साइड से क्रिस्प नहीं करते हो इसलिए इसकी पूड़ी बन जाती है। और जब आप गोलगप्पे निकाल रहे हो तो नीचे एक डिब्बा रखिए और एक ऊपर जाली रखिए, जैसे मैंने रखा हुआ है। और इसी तरह आप गोलगप्पे को निकालिए, जो भी एक्स्ट्रा ऑयल गोलगप्पे के अंदर कई बार भर जाता है वो सारा निकल जाएगा और आपका ऑयल भी वेस्ट नहीं होगा बिल्कुल भी।
मैं आपको एक एक चीज़ बता रही हूँ। देख सकते हैं आप, मैं गोलगप्पे डालती जा रही हूँ। ये मैंने बिल्कुल हिलाए भी नहीं है और ये फूल कर बिल्कुल ऊपर आ रहे हैं। और एक चीज़ का ध्यान और रखना है आपने टेम्परेचर का। जब आप गोलगप्पे डाल रहे हो तब फ्लेम थोड़ी तेज़ होनी चाहिए, मीडियम तक हो। लेकिन जब गोलगप्पे डाल के आप रुक गए हो तब आपने फ्लेम को बिल्कुल लो कर देना है। इसको आपने दो से तीन मिनट लो फ्लेम पे सेकना है, तभी आपके गोलगप्पे क्रिस्प होंगे। अगर आप इसे तेज़ फ्लेम पे सेक दोगे तो वो अच्छे नहीं बनेंगे, वो जैसे पूड़ियाँ होती हैं वैसे बन जाएंगे। अब इसे हमने दो से तीन मिनट लो फ्लेम पे पकाते जाना है, पकाते जाना है धीरे धीरे करके, और दोनों साइड से पकाना है ताकि इनकी दोनों साइड की लेयर अच्छी तरह क्रिस्पी हो जाए। तो देखिए ये पूरा लॉट हमारा इसी तरह पहले जैसे रेडी करना है हमने, इसको अच्छी तरह क्रिस्प कर लेना है। और एक एक golgappa हमारा देखिए फूल के आया है, कोई भी ऐसा पीस नहीं है जो नहीं फूला है। आप इसी तरह इन्हें रेडी कर लीजिए और जाली के ऊपर रखिए थोड़ी देर के लिए, तेल निचड़ जाएगा, तब इन्हें आप सर्विंग के लिए रख सकते हैं। अब देखिए ये सारे गोलगप्पे हमारे बनकर रेडी हो गए हैं। हमने जो पूरा आटा बनाया था एक कप, उससे काफ़ी सारे गोलगप्पे, पचास गोलगप्पे से भी ज़्यादा बनकर रेडी हुए हैं। ये देखिए यहाँ पे कुछ गोलगप्पे फूले नहीं हैं, जैसे फूले तो हैं वो थोड़ा से बीच में अलग सा हो गया है, बीच में से टूट गए हैं। तो ये पाँच छः गोलगप्पे नहीं फूले हैं, लेकिन ये बाकी सारे फूल कर रेडी हुए हैं। तो मैं आपको एक गोलगप्पा यहाँ पे तोड़कर भी दिखा सकती हूँ, आपको इसका क्रिस्प भी चेक करवा देती हूँ। आप देखिए, ये देख सकते हैं आप कितना क्रिस्पी golgappa हमारा बनकर तैयार हुआ था। और इसे हमने जब तोड़ा तो ये बिल्कुल चूरा चूरा हो गया है। अब हम क्या करते हैं, एक गोलगप्पे को आपको इस तरह तोड़ कर दिखाते हैं। ये देखिए कितना ज़्यादा क्रिस्पी ये golgappa हमारा बना है। अब हम इसमें पानी भरेंगे और इसे सर्व करेंगे। यहाँ पे मैंने थोड़े से प्याज और इसके अंदर आलू और थोड़ा सा गरम मसाला, चाट मसाला और इमली की चटनी डालकर एक थोड़ा मसाला बनाया है। अगर हम इसे इसके अंदर भरते हैं तो इसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है। आप इसके अंदर चने भी डाल सकते हो उबले हुए। अब इसके अंदर हम पानी डाल देंगे। अब लीजिए ये golgappa हमारा खाने के लिए रेडी है। अब आप इसी तरह सर्व कीजिए, बहुत ही यम्मी और क्रिस्पी गोलगप्पे बनकर रेडी हुए हैं। अब देखिए ये गोलगप्पे हमारे सर्विंग के लिए रेडी है। मैंने हल्का सा ऊपर धनिया डाल दिया है कटा हुआ। आप लीजिए, खाइए और एंजॉय कीजिए और बनाइए, अपने परिवार को भी खिलाइए, सभी को बहुत मज़ा आने वाला है। अब आप देख सकते हैं मैंने पूरी रेसिपी आपके साथ शेयर की है, एक एक स्टेप आपको बताया है। बहुत ही अच्छे क्रिस्पी गोलगप्पे बनकर रेडी हुए हैं। आप भी ऐसे ही बनाकर रेडी कर सकते हैं। अगर आप थोड़ी जल्दबाजी करते हो किसी भी चीज़ में तो वो बन के नहीं आती है। आपके सामने है टोकरी भर के मैंने गोलगप्पे बनाए हैं सिर्फ एक कप सूजी में। तो आप भी इसी तरह रेडी कीजिए, थोड़ा पेशेंस से थोड़ी रेसिपी को रेडी किया कीजिए ताकि थोड़ा जो धीरे वाला काम होता है वो हमेशा अच्छा ही होता है। जब गोलगप्पे डालने हैं तब फ्लेम थोड़ी तेज़ होनी चाहिए, जब इनको सेकना है तब फ्लेम लो होनी चाहिए। और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा।
आगे हम किसी नई रेसिपी के साथ मिलते हैं और कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपने रेसिपी को ट्राई किया है और आपकी रेसिपी कैसी बनी है। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे ही बने रहिए। Love you all.